नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाएंगे पखानभेद के पत्तों के चीले। देखिए, पखानभेद के पत्ते इस प्रकार के होते हैं, ऊपर से हरे और नीचे से सफ़ेद। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ दो कप चावल का आटा लिया है, दो टमाटर, एक कटोरी हरा धनिया, मैंने इसे डंठल के सहित लिया है, तीन से चार हरी मिर्चें, नमक स्वाद के अनुसार, आधा चम्मच हल्दी और एक चम्मच जीरा। मैंने हरी मिर्ची, टमाटर, हरा धनिया और पखानभेद के पत्तों को अच्छी तरह से धो लिया है। अब सभी चीज़ों को पीस लेंगे। मैंने पखानभेद के पत्तों को काट लिया है, टमाटर को भी काट लिया है। अब इसमें कटे हुए टमाटर, हरी मिर्ची, हरा धनिया और थोड़ा सा पानी डालकर हम इसे पीस लेंगे। देखिए, इस प्रकार से पीसना है, एकदम महीन पीसना है हमें। अब हम इसे एक गंज में निकाल लेंगे। अब हम थोड़े थोड़े पत्ते डालकर पीस लेंगे। मैंने यहाँ आधा चम्मच जीरा डाला है और आधा चम्मच बचा लिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसे भी पीस लेंगे। देखिए, इस प्रकार से हमने पीस लिया है। अब मैं इसमें आधा चम्मच जीरा डालूंगी, आधा चम्मच हल्दी, नमक स्वाद के अनुसार और चावल का आटा डालकर इसे अच्छी तरह से मिला लूँगी। मैंने यहाँ चावल का आटा थोड़ा थोड़ा करके डाला है। देखिए, अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। अब मैं मिक्सी के जार में थोड़ा सा पानी डालकर वही पानी को अब इसमें डाल रही हूँ और इसे अच्छी तरह से मिला लूँगी। अब मैं इसमें चावल का आटा थोड़ा थोड़ा करके डालूँगी और इसे अच्छी तरह से मिला लूँगी। अब बाकी का पूरा आटा डाल देंगे और इसमें एक गिलास पानी डालकर इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। मुझे बैटर गाढ़ा लग रहा है, इसलिए मैं इसमें एक गिलास और पानी डाल रही हूँ और इसे अच्छी तरह से मिला लूँगी।
बैटर अभी भी गाढ़ा लग रहा है, इसलिए मैं इसमें थोड़ा सा और पानी डालूंगी और इसे अच्छी तरह से मिला लूँगी। पानी डालने के पहले मैं आपको लाल मिर्च बताना भूल गई थी। अब मैं इसमें आधा चम्मच लाल मिर्च डाल रही हूँ और थोड़ा सा नमक डालकर इसमें थोड़ा सा पानी डालकर अब हम इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। देखिए, cheela बनाने के लिए बैटर तैयार है। बैटर इस प्रकार का होना चाहिए। मैंने पहले से ही तवा गर्म होने रख दिया था। तवा गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें थोड़ा सा तेल डालूंगी और इसमें चीले का बैटर डालूंगी और इसे अच्छी तरह से फैला लूँगी। अब मैं चीले के बैटर को फैला लूँगी। मैंने यहाँ चीले के बैटर को फैलाने के लिए दो आम के पत्तों के बीच में एक टूथपिक लगाया है। चाहे तो आप इसे चम्मच से भी फैला सकते हैं। अब हम चीले को ढककर पकने देंगे। देखिए, cheela पककर तैयार है। अब हम इसके ऊपर तेल डालेंगे और इसे अच्छी तरह से फैला लेंगे। अब हम इसे पलट लेंगे। अब हम इसे पलट कर सेक लेंगे। देखिए, cheela बनकर तैयार है। इसी प्रकार हम सभी cheela बना लेंगे। देखिए, पखानभेद के पत्तों के चीले बनकर तैयार है। यदि मेरी recipe आपको अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।